अगर तुम डॉक्टर्स को ऐसा लगता है कि यार ये नर्सिंग वाले करते ही क्या है तो तुम्हारी जानकारी के लिए बता दे, तुम तो ओटी में पेशेंट का पेट काट के बच्चा निकाल के साइड में रख के निकल लेते हो, उसके बाद स्टिचिंग कौन कर रहा है, आईवी इंजेक्शन कौन दे रहा है, ड्रिप कौन चढ़ा रहे हैं, हम। उसके बाद भी तुम इज़्ज़त करोगे नहीं, तुम तो एटीट्यूड में हॉस्पिटल में घूमोगे। और नर्सिंग स्टेशन पे तो ऐसे आते हो जैसे बड़ा कोई आईएएस आ गया, और हमारे नर्सिंग स्टाफ भी उठ के खड़ी हो जाती है, अबे इतनी इज़्ज़त क्यों दे रहे हो, ये देते हैं। और तुम लोग घूमो फ़ैशन में, हम लोग घूमे डिप्रेशन में, यूनिफॉर्म में, क्यों भाई? है? हमारे कॉलेज वाले से कहना चाहूँगा भाई, सारे रूल्स हमारे लिए अप्लाई होते हैं, इनके लिए डॉक्टर्स के लिए अप्लाई नहीं होते। क्या है हमारी बैचमेट्स को क्या कहते हो, तुम नाखून मत बढ़ाओ, जूड़ा बांधो, एक दिन तुम्हें बाँध के ना पेलते। और ये डॉक्टर जो है सारे हर किसी को एडमिट कर लेते हैं, एक वार्ड में तीस तीस चालीस चालीस पेशेंट हो जाते हैं, हमारे लिए मुसीबत हो जाती है, सबका बीपी मापो, ऐसे बेहोश होने को हो जाते हैं हम, थोड़ी देर बाद तो ऐसे लगता है हमारे बीपी मापना पड़ेगा, साला परेशान करके रख रखा है। और इतने के बाद भी भाई साहब हम कहते चलो स्टाफ नर्स को चलो बीपी कर दिया यार, और कुछ सिखा दो, कब तक बीपी करते रहेंगे। फिर वो कहेंगे नहीं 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 नहीं, अभी तो तुम्हें बीपी भी अच्छे से नहीं आता, बेड मेकिंग सीखो। अरे इस उम्र में, जवानी की उम्र में जहाँ हमें बेड पे मेकआउट करना चाहिए, हम बेड मेकिंग सीख रहे हैं, है? और जब लगता है कि थक गए हैं यार, थोड़ी देर बैठ जाते हैं, आराम कर लेते हैं, कुर्सी पे बैठने लगते हैं, पेशेंट की आवाज़ आती है, अरे ये कैन्यूला की टेप उतर गई है, सिस्टर ब्रदर आओ फटाफट लगा दो, है ये ड्रिप देखना खत्म हो गई है। उसके बाद भी तुम पेलते रहते हो, आराम करने नहीं देते। उसके बाद लगता है चलो घर जाके अच्छे से सो जाते हैं, आराम कर लेते हैं, कमर अकड़ गई है, लेकिन उसमें भी तुम इज़्ज़त की रोटी तो दोगे नहीं हमें, है? ऐसे समझते जैसे हम आराम का खा रहे हैं, तो हमें इज़्ज़त से सोने दो और हमारी इज़्ज़त करो। धन्यवाद।